बाद आपको इस तरीके से e-commerce परचेसेस दिखने लग जाएंगे, item viewed, item added to cart, item purchase और आइटम रेवेन्यू। अगर आप अपने Shopify स्टोर के लिए Conversion Tracking सेटअप करना चाहते हैं, वो भी Google Ads के लिए और Google Analytics 4 के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए एकदम परफेक्ट वीडियो है। आगे बढ़ने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि आपका Google Ads और Google Analytics 4 में आपके पास एडमिन एक्सेस होना चाहिए और दोनों ही एक ही ईमेल आईडी पे होना चाहिए और उसी ईमेल आईडी से आपके पास Shopify में भी एक्सेस होना चाहिए। इसके बाद आप अपने Shopify पे इस तरीके से सेल्स चैनल पे क्लिक करेंगे। सेल्स चैनल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ सर्च में लिखेंगे, जो कि मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, Google and YouTube. Google and YouTube को आप सर्च करके सेल्स चैनल को आप इंस्टॉल करेंगे। इस सेल्स चैनल को इंस्टॉल करने के बाद आप इस तरीके से Google and YouTube sales channel के पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप स्क्रॉल करके देखेंगे, नीचे लिखा है Google Analytics 4 और यहाँ पे आपको एक कॉलम मिल रहा होगा जहां से आपको चूज करना है अपना Google Analytics। और स्क्रॉल करके ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे लिखा है परफॉर्मेंस मैक्स और यहाँ पे नीचे लिखा है क्रिएट कैंपेन। सबसे पहले हम ध्यान देते हैं Google Analytics 4 जहां पे लिखा है, यहाँ पे आपको केवल स्क्रॉल डाउन करना है और वहां से आपको अपना Google Analytics चूज करना है जिसे आप कनेक्ट करना चाहते हैं। अगर आपकी उसी ईमेल आईडी पे मल्टीपल Google Analytics के एक्सेस हैं तो आपको कंफ्यूजन हो सकता है। इस केस में आप एक बार अपने Google Analytics पे जाके उसका आईडी मैच कर लें। इसके लिए आपको अपने Google Analytics पे आना है, आपको एडमिन की बटन दबाना है। उसके बाद आप यहाँ पे डेटा स्ट्रीम्स की बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप वेब की बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर आपका ऑलरेडी कनेक्टेड है तो इस तरीके से यहाँ पे नाम लिखा आएगा और अगर नहीं कनेक्टेड है तो आप ऐड स्ट्रीम्स की बटन दबाएंगे और फिर आप देख पाएंगे कि आपको यहाँ पे एक स्ट्रीम आईडी दिखेगी और आपको यहाँ पे एक मेजरमेंट आईडी दिखेगी। इसी स्ट्रीम आईडी और मेजरमेंट आईडी को आपको मैच करना है अपने Shopify के स्क्रॉल डाउन वाले ऑप्शन में। जब आपको यही आईडी दिख जाए तो आप उस पर क्लिक करके कनेक्ट की बटन दबा देंगे और आपका जो Shopify से Google Analytics कनेक्ट हो जाएगा। एक बार जब आपका Google Analytics कनेक्ट हो जाएगा तो उसके 48 घंटे बाद आपको इस तरीके से e-commerce परचेसेस दिखने लग जाएंगे, item viewed, item added to cart, item purchase और आइटम रेवेन्यू। ये सारा डेटा आपके Google Analytics 4 में आने लग जाएगा आपके Shopify स्टोर से बहुत ही आसानी से, एकदम ऑटोमेटिकली। अब देख लेते हैं हम कि हमें Google Ads में कन्वर्जन कैसे सेटअप करना है अपने Shopify स्टोर के लिए। तो उसी Google and YouTube चैनल में आप स्क्रॉल करके जब ऊपर जाएंगे, जहां पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है परफॉर्मेंस मैक्स, उसके नीचे क्रिएट कैंपेन की बटन आ रही है। इस क्रिएट कैंपेन की बटन को आप दबाएंगे। यहाँ से ये आपको बोलेगा कि आप अपना मर्चेंट सेंटर चूज कर लें और उसके बाद ये आपको बोलेगा कि आप अपना Google Ads अकाउंट चूज कर लें। जब ये दोनों चूज करके आप सेटअप कर देंगे तो आपके Google Ads में कुछ इस तरीके से आपके Shopify स्टोर का कन्वर्जन सेटअप हो जाएगा, जहां लिखा होगा गूगल शॉपिंग ऐप परचेस और यहां सोर्स में लिखा आएगा वेबसाइट। तो ये भी बिल्कुल एकदम ऑटोमेटिकली सेटअप हो जाएगा आपके Google Ads के अंदर आपके Shopify स्टोर से। दोस्तों ये बहुत आसान है, फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे, और अगर आप किसी और टॉपिक पे मेरा वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं।